ने समलैंगिक विवाको कानूनी मानिता देने से इंकार कर दिया है। समिधान पीट की पांच जजों की बेंच ने तीन दोल से ये फैसला सुनाया। इस वरान कोट ने क्या कुछ कहा? दिखाते हैं आपको इस कास रिपोर्ट के से लिए। समलैंगिक विवाको कानूनी मानिता देने की मांग करने वाली याचिकाओ पर आज सुप्रेम कोट ने अपना बहु प्रतिक्षित फैसला सुना दिया है। CGI, DIY, चंद्रजूण, संजय किशन कॉल, रविंद्र भट, हीमा कोली और पी-एस नरसिंबा की अधिक्षिता वाली सम्विधान पीट की पांच जजों की पैंच ने तीन दो से फैसला सुनाते हुए समलैंगिक विवाको कानूनी मानिता देने से इंकार कर दिया है। पैंच ने कहा कि कानून समलैंगिक विवाक की अधिकार को मानिता नहीं देता है। इसके लिए कानून बनाना संसत पर निर्भर है। बता दे कि सुप्रेम कोर्ट की सम्विदान पीट ने 20 जाचिकाओं पर इस मामले की 10 दिनों तक सुनवाई पूरी कर 11 मई को प्रफैसला सुरक्षित रख लिया था। समलैंगिक विवापर सुप्रेम फैसला। कानूनीक मानिता पर सुप्रेम कोर्ट का इनकार नामा। पांच जजों की बेंच ने सुनाया फैसला। सम्विदान पीट की बेंच ने 3-2 से सुनाया फैसला। शादी का अधिकार नहीं है मौलिक अधिकार। अदालत नहीं बना सकती है कानून। LGBT Q मुद्टे पर संसत ले संग्यान। वहीं CGI चंदरचूड ने पैसला सुनाते हुए कहा कि ये कहना गलत है कि विवा एकिस्तिर और अपरिवर्तन ये संस्ता है। उन्होंने कहा कि अगर विशेश विवा अधिनियम को खत्म कर दिया गया तो ये देश को आजादी से पहले के युक में ले जाएगा। विशेश विवा अधिनियम की विवस्ता में बदलाओ की अविशक्ता है या नहीं ये संसत को तै करना है। साथी उन्होंने कहा कि अधालत को विदाई चेतर में प्रवेशना करने के प्रतिसाभधान रहना चाहिए। इसके लावा पांच जजों की पेंच ने भारत में LGBT समुदाय को शादी में समानता देने के अधिकार से मना कर दिया। उन्होंने सरकार को निर्देश देते हुए का कि इस मुत्य पर कवेटी बना करें कानून लागू करने के बारे में विचार करें और इसके साथ ही उनके साथ किसी तरह का कोई भेदबाव नहीं होना चाहिए। बहुत अच्छा सुप्रीम कोट के जो हमारा स्पेशल बेंच ये था उसने बहुत अच्छा डिसीजन दिया जिसमें उन्होंने माना कि इस तरीके की सेम सेक्स मेरिज को रिकगनाईज नहीं कर सकते। इससे देश का जो एक कल्चर है हमारा जो हिंदुस्तान की जो एक कल्चर है वो खराब हो जाएगी इससे महौल खराब हो जाएगा यही सुप्रीम कोट में बारस सरकार का व्यू था। वही सुनवाई के दौरान अदालत के सामने सरकार की तरफ से पेश हुए सॉलिसिटर जनरल तुशार मेता रेका की एक बायोलोजिक पिता और माँ बच्चे पैदा कर सकती है यही प्रकृति का नियम है इससे छिड़चार नहीं होना चाहिए जिसके बाद तुशार मेता न नियाले से नुरोद करते बे कहा कि इसे संसत के ओपर छोड़ देना चाहिए कि हमें हमने एक कदम जरूर आगे लिया है तो वो शादी कर सकते हैं आज की डेट पे बट अगें वो ट्रांसजेंडर जो हमारे फ्रेंज जो एक दूसरे को गेज या लेजबियन कपल आइडेंटिफाय करते हैं वो शादिया नहीं कर सकते हैं तो बेसिकली जुजमेंट है वो लेजबियन, गे और बाइसेक्शुल कम्यूनिटी के थोड़ा थोड़ा अगेंस्ट गया है इन वे बाकी ट्रांसजेंटर कपल्स के लिए दिस इस अ गुड़ विक्ट्री और वेरी पॉसिटिव स्टेप बहराल कोट के इस वैसले के बाद सरकार के लिए मील का पत्थर हो गया है क्योंकि समलैंकिक विवाग को कानूनी अधिकार देने के लिए सरकार को जैकडो कानून में संशोधन करना पड़ेगा